हैदराबाद, सिकंदराबाद ते लंगाना स्टेट का सबसे खुबसूरत और प्रोग्रेसिव रीजन है ये काफी प्रसिद्ध है अपने स्टॉरिकल मॉनुमेंट्स, एंशेंट अर्किटक्चर और खुबसूरत हुसेन सागर लेक के लिए और ये बड़ा IT हब भी है, ते लंगाना स्टेट काफी महत्पूल करी है, जो नौर्थ इंडिया और इस्ट इंडिया को साउथ इंडिया से जोड़ती है इस बात की महत्तका को समस्ते हुए इंडिया के प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी और यूनियन मिनिस्टर को रोड ट्रांस्पोर्ट एंड हाईवे श्री निर्थिन गटकरी जी ने एक मिशन चालू किया कि तिलंगाना को बेस से बेस इंफरस्ट्रक्चर और फास्टोर्स की जरूरत है कहाँ थ हना इंडिया की रोड कि वेड़ प्रधान मंतरी मोधी जी ने किया है उसके आधार पर मैं सदन को विश्वात दिलानाचाता हूं कि 2024 समाप्त होने के पहले और नितिन गटकरी जी की ये statement सुनकर लगता भी है कि इंडियन रोड एंड आइवेस का इंफरस्ट्रक्चर कुछ सालों में ऐसा हो जाएगा कि हर बारती पैचान नहीं पाएगा ये इंडिया की रोड से या अमेरिका की आईए जानते हैं इस वीडियो में कि इस बार नितिन गटकरी जी ने कौन सा नाया प्रजेक्ट बना दिया है कि नितिन गटकिरी जी का स्टील रोड प्रोजेक्ट आने वाले एक साल के लिए परिक्षाण में है जिस पर हमने डेडिकेटेड वीडियो बना रखका जिस वीडियो को आप यहां आई बटन से या डिस्क्रिप्शन में पढ़े लिंक से देख सकते हैं इस स्टील रोड प्रोजेक्ट के तहफ नितिन गटकिरी जी ने डेस में पहली स्टील की सड़क बनवाई जी हाँ दोस्तों स्टील की सड़क रुख जौव इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को देखना यूनियन मिनिस्टर फोर रोड ट्रांस्पोर्ट एंड हाइवे नितियन गटकरीची ने अप्रिल 2022 में दो बड़े रोड इंफरस्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को लंगाना में बना के तयार कर दिया है और कुल 8,000 करोड रुपे से बने 460 किलोमेटर की लंबाई वाले 17 नेशनल हाइवेज की अधार शिला यानी पाउंडेशन रखी CRIF के अंतरगत जिनको नहीं पता CRIF क्या है उनको पता दे ये एक तरह की फंड कंपनी है जो इंडिया के अंदर की रोड्स, हाइवेज और अधर इंफरस्ट्रक्चर के मेंटेनेंस और डवलप्मेंट में हेल्प करती है CRIF का फुल फॉर्म होता है Central Road and Infrastructure Fund मार्च 2022 तक तेलंगाना में 4996 किलोमेटर का National Highway Network है जो 2014 में जब नितिन गटकिरी जी आये थे बताओ ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर सिर्फ 4996 किलोमेटर का आधा था 2014 तक ये नेटवर्क तेलंगाना में सिर्फ 2511 किलोमेटर का था 2014 से अभी 2022 तक ये नेटवर्क डबल हो गया है नितिन गटकिरी जी का ये कहना है कि उन्होंने इन आठ सालों में सिर्फ तेलंगाना स्टेट के National Highways को 2485 किलोमेटर बढ़ा दिए इसी दोरान उन्होंने ये भी कहा कि इससे भी तेजगती से इंडिया में रोड प्रोजेक्ट्स पे काम चल रहे हैं और इसी तरह भविश्य में भी रोड नेटवर्क बढ़ता रहेगा नितिन गटकिरी जी ने कहा कि दिसंबर 2024 तक तेलंगाना में इन लाग करोड रुपए की नेशनल हाइवे इंफरस्ट्रक्चर परियोजनाई बनाई जाएंगी और वो विश्वास दिलाते हैं कि ये सारी सड़के युनाइट इस्टेट्स ऑफ अमेरिका के बराबर होंगी दोस्तों नितिन गटकिरी जी के इन रोड प्रोजेक्ट्स को पूरे देश में काफी पसंद किया जा रहा है सिवाए कुछ लोगों को जिनको सब लोग अपोजीशन बोलते हैं नितिन गटकिरी जी का ये प्रोजेक्ट आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स में बताए इस वीडियो को शेर कर नितिन गटकिरी जी के इन कामों को पूरे देश में फैलाए वीडियो को लाइक करें हमारे चनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ऐसी अमेजिंग जानकारी से अपडेट रहने के लिए जैहिंद